तो यहाँ पर मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ प्रवाह गणित की कार्यपुस्तिका की solution class six and seventh के लिए। इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए हमने काफ़ी सारी वर्कशीट देख ली हैं, साथ ही साथ हम हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए भी देख रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कार्यपत्रक सेवेंटी वन से कंटिन्यू। कार्यपत्रक इकहत्तर। फर्स्ट क्वेश्चन है, संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए वह पूर्णांक ज्ञात करें जो माइनस दस से तीन अधिक है। तो क्या हो जाएगा? माइनस सात। माइनस दो से तीन कम क्या हो जाएगा? माइनस पाँच। संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित पूर्णांक के जोड़ को प्रदर्शित करें और उनका मान बताएं। तो देखिए nine plus six minus six है, तो यहाँ पर प्लस माइनस को जब आप करेंगे तो माइनस का ही साइन बचेगा, माइनस सिक्स। तो नाइन माइनस सिक्स हो जाएगा थ्री। तो इस तरह से आपको दर्शाना है। इसी तरह से माइनस थ्री माइनस सेवन हो जाएगा minus ten, minus eight plus four minus four, minus two plus eight minus four बराबर हो जाएगा माइनस प्लस का दो। ठीक है, दी गई आकृति में एक संख्या रेखा को दिखाया गया है जो पूर्णांकों को निरूपित करती है। इस रेखा को देखकर निम्नलिखित बिंदु के स्थान ज्ञात करें। तो यहाँ पर देखिए बिंदु दे रखे हैं, यदि बिंदु डी पूर्णांक प्लस आठ है तो प्लस आठ वाला बिंदु कौन सा है? तो डी ही है आंसर इसका, और जो आंसर है वो इसमें ही गिवन है क्वेश्चन में। बिंदु ए धनात्मक पूर्णांक है या ऋणात्मक? धनात्मक। बिंदु बी और ई के संगत पूर्णांक लिखो, बी का संगत जी बराबर माइनस दो, ई का संगत डी बराबर आठ। बिंदु, अब देखिए यहाँ पर ये जो बिंदु है ये समझ नहीं आ रहा है कि इन्होंने क्या लिखा है, तो इसको हम ड्रॉप कर देते हैं, यानी कि छोड़ देते हैं। तो ये डन होता है कार्यपत्रक इकहत्तर। अब देखेंगे कार्यपत्रक बहत्तर। फर्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ पर डिवाइड करना है आपको माइनस फोर थर्टी एट को माइनस फोर थर्टी एट से, तो आंसर बचेगा एक। तो आपको आंसर कब मिलेगा? जब आप सेम संख्या से इसका डिवाइडेशन करोगे। तो यहाँ पर ब्लैंक में लिख देंगे minus four three eight. Minus fifteen divided by five करेंगे तो माइनस थ्री हो जाएगा, minus twelve into minus six करेंगे seventy two, zero divided by a किसी भी संख्या जीरो का किसी भी संख्या में भाग देंगे ना, जीरो में डिवाइड करेंगे तो जीरो ही आंसर आएगा। निम्नलिखित में प्रत्येक का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर minus one zero seven divide by minus plus का वन जीरो सेवन करेंगे तो माइनस वन बचेगा, क्योंकि माइनस का साइन है यहाँ पर। इसी तरह से next minus three plus two divide by minus two plus one हो जाएगा minus one divide by minus one equal to one, minus three six divide by minus nine equal to हो जाएगा four, four into minus three into minus five करेंगे तो minus twelve into minus five कितना हो जाएगा सिक्सटी। माइनस माइनस का मल्टीप्लिकेशन होने पर माइनस का साइन प्लस में चेंज हो जाता है। दिए गए कथन सत्य है या असत्य? पूर्णांकों के योग के लिए क्रम विनिमेयता का नियम संतुष्ट होता है, सत्य। किसी पूर्ण संख्या में शून्य को जोड़ने पर वही पूर्ण संख्या प्राप्त होती है, सत्य। Minus twenty three divide by minus one करेंगे तो जीरो असत्य है। पूर्णांक संख्याओं के लिए जीरो गुणात्मक तत्समक है, तो ये समझ नहीं आया कि क्या इन्होंने बोलना चाहा है, तो इसको हमने ड्रॉप कर दिया है। Minus twenty three divide by minus one करेंगे तो माइनस ट्वेंटी थ्री ही बचेगा, माइनस माइनस कट जाएगा, ट्वेंटी थ्री बचेगा। यहाँ पे जीरो लिख रखा है इसलिए असत्य हो गया है। फोर्थ क्वेश्चन है, यदि दोपहर बारह बजे तापमान शून्य पाँच डिग्री सेंटीग्रेड ऊपर था, यदि वह आधी रात तक दो डिग्री सेंटीग्रेड प्रति दर घंटे की दर से कम होता है तो आधी रात को तापमान क्या होगा? दोपहर बारह बजे तक का तापमान कितना है? प्लस फाइव डिग्री सेंटीग्रेड, यानी ऊपर था इससे। आधी रात यानी बारह बजे रात को दो डिग्री सेंटीग्रेड इंटू बारह करेंगे तो ट्वेंटी फोर डिग्री सेंटीग्रेड नीचे होगा, तो माइनस नाइनटीन डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा रात का तापमान। ऐसे पूर्णांक युग्म लिखिए जिनका योग माइनस सिक्स है, तो माइनस नाइन प्लस थ्री करेंगे तो माइनस सिक्स बचेगा। अंतर माइनस पंद्रह है तो माइनस सेवनटीन प्लस टू करेंगे तो माइनस सेवनटीन होगा। माइनस अंतर फोर निकालना है तो नाइन माइनस फाइव करेंगे तो फोर हो जाएगा। योग जीरो है तो सेवनटीन प्लस माइनस सेवनटीन कर दीजिए तो यहाँ पर जीरो ही आएगा, ठीक है। तो ये डन होता है कार्यपत्रक बहत्तर। अब देखेंगे कार्यपत्रक तिहत्तर, जिसमें नीचे दिए गए कोण को चांदी की नाप से नाप कर लिखना है आपको। तो सिंपली चांदा लीजिए और नाप लीजिए दिए गए कोणों को। यह है साठ डिग्री, यह है सरल रेखा कोण 180 डिग्री, यह है 120 डिग्री, यह है 55 डिग्री, 90 डिग्री और यह है 180 डिग्री। 90 डिग्री के कोण को समकोण भी बोलते हैं, इसे सरल कोण बोलते हैं। 180 डिग्री के कोण को जो 90 डिग्री से कम होते हैं उसे न्यून कोण बोलते हैं और अधिक कोण होता है 90 डिग्री से ज़्यादा वाले कोण को। सेकंड क्वेश्चन है, नीचे दिए गए कोण को चांदी की सहायता से बनाइए। तो 45 को दर्शाएंगे इस तरह से, चांदी की सहायता से 65 को दर्शाएंगे, 90 डिग्री, 70 डिग्री, 155 डिग्री, 145 डिग्री। तो ये डन होता है कार्यपत्रक तिहत्तर। अब देखेंगे कार्यपत्रक चौहत्तर। फर्स्ट क्वेश्चन है, वृत्त में दिए गए बिंदु के नाम लिखिए। वृत्त में जो दिए गए बिंदु हैं उनके नाम लिखने हैं, जैसे बिंदु एक्स, बिंदु ए, बिंदु आर, बिंदु टी, बिंदु पी और बिंदु एस। सेकंड क्वेश्चन है, दिए गए चित्र में प्रत्येक फूल को एक बिंदु मानते हुए नामांकित कीजिए, इनके नाम लिखिए। तो देखिए प्रत्येक फूल में आप नाम लिख देंगे A B C D E F G H I J. तो देखिए इस तरह से आपको यहाँ पर नाम लिख देने हैं। थर्ड क्वेश्चन है, देखिए आपको क्या करना है, दिए गए चित्र में फर्स्ट बिंदु में डी को बिंदु बी से, बी को बिंदु एफ से एवं बिंदु एफ को बिंदु डी से मिलाना है। बनने वाली आकृति का नाम लिखना है, तो बनने वाली आकृति कौन सी हो जाएगी? त्रिभुज। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको। देखिए आप बिंदु एक्स से गुजरने वाली कितनी सरल रेखाएं खींच सकते हैं, तो अनंत खींच सकते हैं हम एक्स से गुजरने वाली संख्याओं, एक्स से गुजरने वाली रेखाओं को। बिंदु वाई से गुजरने वाली कुछ सरल रेखाएं खींचिए, तो कुछ ही दर्शानी है, तो आप इस तरह से दर्शा सकते हैं। दोनों बिंदु एक्स और वाई से गुजरने वाली सरल रेखा एक बनेगी, जो कि सरल रेखा होगी एक्स वाई। तो ये डन होता है कार्यपत्रक चौहत्तर। अब देखेंगे कार्यपत्रक पिचहत्तर। फर्स्ट क्वेश्चन है, दी गई आकृति में आपको बिंदु के नाम लिखने हैं, तो ए बी सी डी इस तरह से दर्शा देना है। रेखांखंडों के नाम है ए बी बी सी और सी ई। किरणों का नाम हो जाएगा यहाँ पर सी डी, क्योंकि त्रिभुज जो कौन है वो आगे की बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है एरो, एरो का निशान, तीर का निशान। तो ये क्या है, एक किरण है जो कि है सी डी। नीचे कुछ रेखा युग्म दिए गए हैं, इनमें से कौन कौन सी रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगी, यदि हाँ तो स्केल की सहायता से आगे या पीछे बढ़ाते हुए प्रतिच्छेद बिंदु लिखिए। तो देखिए ये दी गई रेखाएं पैरेलल है यानी समांतर है, तो ये प्रतिच्छेद बिंदु पर नहीं मिलेंगी, ये समान चलती रहेंगी। इसी तरह से सेकंड क्वेश्चन है, ये मिलेंगी, हाँ यहाँ पर लिखेंगे प्रतिच्छेद बिंदु एक्स प्राप्त होगा, ये है एम प्राप्त होगा, हाँ। इसी तरह से ये फोर्थ जो है ये पैरेलल लाइंस है, समांतर लाइन है, ये कभी नहीं मिलेंगी तो यहाँ पर नहीं लिख देंगे। तो इस तरह से डन होता है कार्यपत्रक पिचहत्तर। तो यहाँ हमने देखा इस वीडियो में कार्यपत्रक पिचहत्तर, चौहत्तर, तिहत्तर, बहत्तर और इकहत्तर की सॉल्यूशन। इसी तरह हम आगे के कार्यपत्रक के सॉल्यूशन भी देखते रहेंगे, तो जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।